जीत हासिल करनी है तो काबिलियत बढ़ाओ किसमत की रोटी तो कुटों को भी नसीब होती है इसलिए मैं समझाता हूँ बड़ा नौकर बनने से अच्छा है छोटा मालिक बन जाओ हमीशा खुश रहोगे जिन्दगी में काम करो ऐसा कि तुम लोगों को नहीं ये लोग तुम्हें फॉलू करें समझे नहीं समझे जब लोग आपके हार में का इंतिजार कर रहे हो उन्हें इंतिजार करने दो और समय आने पर दिखा दो अपना दम कोई आपको छोड़ कर चला गया कोई आपको पसंद नहीं करता चले जाने दो मत पसंद करने दो तुम अपने आपको पैचानो तुम इन सबसे कहीं उपर हो जस दिन तुमने अपने आपको पैचान लिया उस दिन ये पूरी दुनिया तुमारी कदर करेगी भीर में खड़ा होना मकसद नहीं होना चिये तुमारा बल्कि भीड जिसके लिए खड़ी हो वो बनना है तुम्हें किसी को नहीं दिखते तुम्हारे आसो किसी को नहीं दिखती तुम्हारी पीडा और किसी को नहीं दिखती तुम्हारी उदासी लेकिन कितनी अजीब बात है सब को दिखती है तुम्हारी गलतिया दर्या ने जर्ने से कहा तुम्हें समुत्र नहीं बनना क्या जर्ने ने मुस्कुराते हुए कहा बड़ा बनकर खारे रहने से अच्छा है छोटा बनकर मीठा रहूँ जन्दगी में एक दोस्त ऐसा जरूर बनाना कि यदि भगवान को आपकी बहुत जादा याद आए और वो आपको उनके पास बुला ले तो वो दोस्त आपके पूरे परिवार को समभा ले क्या आपके पास है ऐसा दोस्त प्यार किसी से सिर्फ तब तक करना जब तक आप उसे भोज ना लगे जिस दिन आप उसे भोज लगने लगे उसके सर से वो भोज उतार देना ताकि आप भी खुश रहे और वो भी खुश रहे जीवन के ये तीन मंत्र हमेशा याद रखना जब भी बहुत खुश हो तो किसी को वचन मत देना जब भी बहुत क्रोध में हो तो किसी को उत्तर मत देना और जब भी बहुत दुखी हो तो कोई निर्णे मत लेना नहीं तो जीवन भरबाद हो सकता है